नमस्कार किसान साथियों, my Krishi Gyan यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज में आपका स्वागत है। तो आज आज मैं आपको बताऊंगा पपीता की नर्सरी तैयार कर रहा हूं मैं, तो उसके बारे में बताऊंगा आपको, नकली और असली बीज की पहचान करना बताऊंगा आपको, और किस प्रकार से नर्सरी तैयार करते हैं वो भी बताऊंगा मैं आपको। मेन पपीते की खेती में यही रहता है कि बीज का सिलेक्शन इम्पोर्टेंट मायने रखता है, और बीज यदि आपने सही लिया है और पौधे सही लिए तो आपको अच्छा प्रोडक्शन मिलता है और अच्छी इनकम मिलती है। तो वही रहता है। तो मैं आपको बताऊं दोनों तरह के बीज में भी क्या है, मिलावट आ रही है आजकल। बहुत कंपनियों वाले, बहुत दुकान वाले भी गलत बीज बना के दे रहे हैं, किसान लोगों को लूट रहे हैं। तो आप उसका ध्यान रखिएगा, मैं आपको पूरी डिटेल दूंगा उसकी भी। तो देखिए आप, मैं बता रहा हूँ आपको ये किस प्रकार से अपन नर्सरी तैयार करेंगे। आप वो पीछे देख लें कि मेरा ये पॉली हाउस का ये देखिए खीरा है, तो ये खीरा इस प्रकार से अभी के समय में ये देखिए आप खीरा, तो ये 25 दिन की पौध हो गई है। तो अभी इनकी डोरिया बांधने का काम चल रहा है, इस पर भी मैं और वीडियो बनाऊंगा, पूरी डिटेल दूंगा आपको। ये देखिए डोरिया लगी हुई है और डोरिया बांधने का काम चल रहा है। तो अभी फ़िलहाल अपन बात करेंगे पपीता की नर्सरी की। तो देखिएगा आप कि पपीता की नर्सरी, तो मेरे कहने का मतलब वही रहता है कि बीज का आपको ध्यान देना पड़ेगा, आप गलत बीज में ना फंस जाए। तो इस प्रकार से है कि ये देखिए आप, ये देखिए आप, तो ये रहता है मार्केट में दोनों मिल रहे हैं। तो ये है नकली और ये है असली। अब आपको नकली और असली की पहचान बता रहा हूँ मैं। तो इसमें देखिए एक टोकरी है, टोकरी के ऊपर दो पपीते पूरे पड़े हुए हैं और एक पास में कटा हुआ पड़ा है, ठीक है। और ये है नकली, इसमें एक पपीता कटा हुआ है, एक पूरा बता रखा है, और ये दोनों ही बता रहे हैं कि नो न्यू कंपनी है। ये देखिए नो न्यू सीड्स को, और ये भी देखिए नो न्यू सीड्स। अब लोचा यहीं पे रहता है, फ़र्क यहीं पे रहता है। इसकी देखिए आप पैकिंग, ये बिल्कुल आप ये वाली पैकिंग होना चाहिए बस, ये ओरिजिनल पैकिंग है और ये डुप्लीकेट पैकिंग है। तो ये जो बीज के दुकानदार हैं या फिर बीचोलिए जो भी हैं वो इसको गड़बड़ करते हैं और इस प्रकार के बेच बेचते हैं किसानों को ओरिजिनल ओरिजिनल बोल के। तो यही है, तो आपको बीज का ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं वैसे ये लाया हूँ, मैं इसकी भी नर्सरी तैयार करता हूँ। ये मैं पौधे बेचता हूँ बीस रुपये में, पंद्रह से बीस रुपये के बीच में, छोटे किसानों को जो घर में लगाते हैं पौधे एक आध एक आध उनके लिए, और ये बड़े काश्तकार के लिए। तो आज मैं आपको बताऊंगा इसकी नर्सरी इस प्रकार से तैयार करेंगे। तो इसको अनपैकिंग करेंगे अपन। तो इस प्रकार से देखिएगा आप, इसको काट के तो ये बीज निकालेंगे। ये देखिए आप, बीज इस प्रकार से निकलेंगे इसमें, ये देखिए। और, और इसमें देखिए आप, इसमें इस, इस प्रकार के बीज निकलेंगे।
ये देखिए आप, फ़र्क है, ये ओरिजिनल है और ये डुप्लीकेट है, दोनों तरह के बीज आप देख सकते हैं। तो वही है, आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आप कहीं नकली बीज के चक्कर में ना फंस जाएं। तो तो देखिएगा, इस प्रकार से हम नर्सरी तैयार करते हैं। तो आप भी बीज का थोड़ा देख लीजिएगा, कहीं आप लेने जा रहे हैं या पौधे भी लेने जा रहे हैं तो आप पूरी उस नर्सरी वाले से पूरी पूछताछ करिएगा कि भाई तुम हमको ओरिजिनल वाले दे रहे हो या डुप्लीकेट, क्योंकि रेड लेडी दोनों है, तो आपको ओरिजिनल रेड ले, ले, लेना है। ताइवान का आता है जो कि नोन्यू कंपनी देती है अपने यहाँ पे, और कोई कंपनी नहीं अवेलेबल करवा रही है हमारे इधर, तो देखिएगा आप। तो इस प्रकार से बीज डालेंगे। ये कोकोपीट जैसे कि मैंने इसमें घोल रखा है, तो ये इसमें घोल रखा है, तो इसको अब ट्रे में भर रखा है, और ये पहले मैं कर चुका हूँ नर्सरी इसमें, और अब इसमें भी डाल रहा हूँ मैं। तो ये देखिए इस प्रकार से एक एक बीज अपन इसमें डालेंगे। ये इस प्रकार से एक एक बीज इसमें अपन डाल दे जाएंगे। और इसमें मेन रहता है जर्मिनेशन का टेम्परेचर पे निर्भर करता है, और इसका जर्मिनेशन कम से कम 20 से 25 दिनों में होता है। तो आप भी यदि नर्सरी तैयार करें तो ध्यान रखिएगा, टेम्परेचर मायने रखता है इसमें 20 डिग्री 15 डिग्री से नीचे टेम्परेचर पर ये जर्मिनेशन नहीं होंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से अपन बीज लगाएंगे। तो इससे संबंधित और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको पूरी डिटेल बताऊंगा। तो किसान साथियों, मेरी ये वीडियो कैसी लगी आपको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा। और बीज जब भी लेने जाए तो आप मैंने मैंने ये फ़र्क बताया, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। और कहीं पौधे लेने जाए नर्सरी वाले से तो भी आप उससे पूछ के लीजिएगा कि मेरे को भैया ओरिजिनल रेड लेडी चाहिए, इस डुप्लीकेट के चक्कर में ना पड़िएगा। धन्यवाद किसान साथियों।